मध्यप्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग वल्लभ भवन भोपाल के द्वारा पूरे प्रदेश से संयुक्त कलेक्टर एवं अपर कलेक्टर की तबादला सूची जारी की है और कई संयुक्त कलेक्टर से अपर कलेक्टर बनाए गए, जिनकी पोस्टिंग विभिन्न जिलों में की गई। मध्यप्रदेश शासन के द्वारा जारी संयुक्त कलेक्टर एवं अपर कलेक्टर की जारी सूची में rewa के अपर कलेक्टर शैलेंद्र सिंह को सतना जिले का अपर कलेक्टर बनाया गया। वहीं नीलमणि अग्निहोत्री को rewa जिले का अपर कलेक्टर के पद पर पदस्थ किया गया। बता दें कि नीलमणि अग्निहोत्री एक सशक्त क्षमता वाले प्रशासनिक अधिकारी हैं, जिनकी पहचान एक अलग रूप में मानी जाती है। अपर कलेक्टर नीलमणि अग्निहोत्री में बेहतर प्रशासनिक क्षमता रखने वाले अधिकारी के रूप में पहचाने जाते हैं। नीलमणि अग्निहोत्री प्रशासनिक क्षमता के साथ कानून व्यवस्था बनाए रखने में एक अलग पहचान बताई जाती है। हाल ही में विकास यात्रा को काले झंडे दिखाए जाने की घटना के बाद पूरे प्रदेश में उथल-पुथल मची थी और विकास यात्रा को मनगवा तहसील के गंगेव जनपद में काले झंडे दिखाए जाने का मामला प्रदेश के मुख्यमंत्री तक पहुंचा था। विपक्षी दल के लोगों द्वारा विकास यात्रा को रोके जाने के लिए चैलेंज किया गया था और फिर ऐसी स्थिति में पांच दिन के लिए मनगवा एसडीएम अरविंद कुमार झा को फोर्सली अवकाश दिया गया। यहां तक कि शासकीय अवकाश के दिन भी इन्हें हेडक्वार्टर छोड़ने की अनुमति दी गई थी। ऐसी स्थिति में विकास यात्रा के संचालन के लिए अपर कलेक्टर नीलमणि अग्निहोत्री को विशेष रूप से मनगवा और रायपुर कर्चुलियान राजस्व विभाग के लिए भेजा गया था। जैसे ही विकास यात्रा संचालन व्यवस्था को दुरुस्त करने क्षेत्र में अपर कलेक्टर नीलमणि अग्निहोत्री पहुंचे, उसके बाद काले झंडे दिखाने वाले विरोधी दल के एक भी लोग सामने नहीं आए और विकास यात्रा पूरी तरह से सफल रही। बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट, rewa।
नए वीडियोस एवं ताज़ी खबरें मिलती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।